अध्या विवाद में चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने बड़ी टिपनी की है चीफ जस्टिस ने कहा है कि अध्या केस पे सुरवाई 18 अफ्रूबर तक खत्म होना जरूरी है अगर सुरवाई 18 अफ्रूबर तक पूरी रही कि हुई तो फैसला देरे का चांट खत्म हो जाएगा भारत के विदेश मंत्री एस जेश अंकर ने बुद्वार को नियू यॉर्क में कहा है कि पाकस्तान एक चुनौतिपूर्ण पडोसी है दुरिया में ऐसा कोई देश नहीं जो आतंकवाद को जानबूच कर भारत के खिलाफ भड़का रहा हो उन्होंने ये भी कहा कि कश्मीर में ज्यादा दिक्कते अनुछे 370 हटाए जाने से पहले पिन्ग स्कैम में आरोपी मेहुल चौकसी को लेकर एंटीगुआ के प्रधान मंत्री ने बड़ा बयान दिया है गैस्टन ब्राउन ने मेहुल चौकसी को धोखेबास फरार देते हुए कहा है कि भारती जाच एजन्सिया एंटीगुआ आकर मेहुल चौकसी से पूछताच करने के लिए स्वतंत्र है आतंकी और लशकरे तेयबा के चीफ हाफिस साइद को रहा दिलाने के लिए पाकिस्तान ने सयुक्त राश्ट के सामने गोहा लगाई है पाकिस्तान ने हाफिस साइद को अपने बैंक खाते का इस्तमाल करने की इजाज़त मागी थी इस पर सहीं उफ्तराश्टी समिते ने रोज मर्रा के खर्चों के लिए हाफिस सईथ को अपने खाते के समाल की अनुमती देगी है NSA अजी जोबाल एक बार फिर श्रीनगर पहुंचे हैं इस दोरान वो लोगो और अधिकारी और दोरों से मुलाकात करेंगे दरसल जमु कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद अब 50 दिन हो चुके हैं 31 अक्टूबर को जमु कश्मीर केंदर शासित प्रदेश बन जाएगा और यहाँ पूरी तरह से केंदर से के खानून लागू होंगे यही कारण है कि एनसे अजी धुबाल कश्मीर पहुंचे रोबर्ट वोर्डरा की जमानत को खारज करने के लिए लगाई गई है एडी की अर्जी पर आज दिल्ले हाई कोच में सुनवाई हुई इस दोरान E.T. ने कहा कि रोबर्ट वोर्डरा की जमानत खारज की जानी चाहिए क्योंकि हम वोर्डरा का कस्टूडियल इंस्टोगेशन करना चाहिए विकानेर लैंड डील मामले पर जोद्पूर हाई कोच में गुरुवार 26 सितंबर को रॉबर्ट वोर्डरा की याचका पर सुनवाई हुई विकानेर में दोसो परशत्तर विगाज जमीन खरीद के मामले में स्काइलाइट प्राइवेट लिमिटेज के खिलाफ E.T. की कारवाई रोपने के लिए याचका लगाई है कॉंगर्स के दिगज नेता और पूर्फ प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग आज 87 साल के हो गए है मनमोहन सिंग के जन्रेन के वाके पर प्रधान मंत्री नरींदर मोदी ने उन बढ़ाई दिया है इसा हाथसे में CRPF का एक जवान और गाड़ी चला रहे महराश पुलिस के जवान की मौत हो गई समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर मुख्यमंत्री अकलेश यादव ने बीज़ेपी पर एक बार फिर्म निशाना साधा है इस बार अकलेश यादव ने शाजापूर पे चिनमयान इंद ब्लाक मिलिंग केस में गिरफतार लॉट छात्रा मामले पर चूइट किया अकलेश ने लिखा है कि भाजपा नेता के खलाफ साहल बिकाते हुए आवाज उछाने वाली बेटी को जेल भेज़कर भाजपा ने अपना असली चेहरा दिखा दिया है रणावधान सबर चुनाओं के लिए कॉंग्रस ने स्टार प्रचारकों के नाम फाइनल कर दिये 17 सिटिंग विधायकों को टिकेट मिलेगा दिली में जननायक जनतापाटी के नितार दुशियन चौटाला ने कहा कि बेरोजगारी खत्म करने के लिए जेजेपी आई है जेजेपी की सरकार बनी तो रोजगार मेरा अधिकार का खानून लागू करके निजी शेत में 75 प्रिप्रिशत प्रदेश के युवाओं को रोजगार दिया जाना विहार में 21 ओक्टूबर को पांच विधान सबह सीट पर उप्चुनाओं होना है भुपाल में सीम कमलनाथ ने 11 पंडितों की मौजूदगी में मंत्रोचारण के साथ पूजा अर्चना के बाद मेट्रो ट्रेन प्रोजेक्ट का शिला नयास कर दिया इसे के साथ मेट्रो ट्रेन का काम शुरू बिचे है महराश में जमकर तबाही मचाने के बाद बारिश ने पूरे में अपना फाहर बर पाना शुरू कर दिया है पूरे में जोरदार बारिश की वज़े से सड़कों से लेकर घरों तक बारिश का पानी भरा रहा गोंडर जिली के सरकारी अस्पताल में तैनात जिला शेयरोग रिकारी मलिक आलमगीर अपना प्राइविट क्लिनिक चलाने में व्यस्त हैं पर मरीजों का अलाज कर रहे हैं डॉक्टर मलिक को भनक लगी कि उनका स्टिंग हो रहा है तो वो अपनी कुर्फी छोड़कर भागते नजर आए सदर कोतवाली के सरकारी आवास में महिला कॉंस्टिबल ने दुपट्टे से फांसी लगा का सुखकुशी कर ली 2016 बैच की कॉंस्टिबल जुलेखा मूल रूप से गाजिपूर जिले की रहने वाली थी और इसकी वर्तवान कोस्टिंग बनकटा थाने में थी जोधपूर के बासनी ठाना इलाके में एक पुलिस कर्मी की लोगों ने पिटाई कर दी पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर खूफ बाइरल हो रहा है बताया जा रहा है कि पुलिस कर्मी नशे में घुथ था और लोगों से पैसे की लेंदेन की मान कर रहा था इस बात पर लोगों उसकी जम कर फिताई है इंदोर से नाको जा रही स्लीपर बस आज सुबह बैतूल बाजार के पास फोरलेन पर हाथ से कशिकार हो गए इस हाथ से में बस ड्राइवर की मौत हो गई जब की बारह पैसंजर गंभी रूप से घायल हो गए जिनको जिलास्पताल में इलाज के लिए भरती करवाया गया पंचकुला में 65 साल की बज़ूर्ग महिला का फून से लखपत शब मिलने से इलाके में संसरी फैल गई मृतक का नाम अप्रेम वर्ती है जिसका शब अपने घर के बाहर पड़ा मिला वही खबर मिलने के बाद पॉलिस मौकी से पहुंची और फॉरन सिक्टीम के साथ जाज पता शुरू करते बारतीय स्टेट बैंक ने खाते में मिनिमम बैलन्स नियम में फुड़ा बदलाव किया है एक उक्टूबर से होटल में ठहरना और कार खरीदना सस्ता हो जाएगा दरसल एक उक्टूबर से जियस्टी की नई दरे लागू होने वाले ही जिसके तहक होटल में दहना सस्ता होगा अब एक हजार रुपे तक किरायवाले होटल रूम पर टैक्स नहीं लगे पंकजाडवानी और आदित महता की जोडी ने विश्व टीम स्नूकर की खताब जीता है पंकजाडवानी और आदित महता की भारती जोडी ने थाइलेंट की जोडी को पांच दो से हरा कर ये खताब अपने लागे बंगाल वोरियोर्स और तेलगू टाइटन्स के बीच खेला गया मुकाबला इस मैच में बंगाल की टीम को काफी परीबी जीत पिली और उसने मुकाबला एक अंग से जीत लिया श्रिलंका के भारत दोरे का अयलान हो चुका है भारत अगले साल जैनुरी में श्रिलंका क्रिकेट टीम की मेजबानी करेगा दोनों देशों के बीच तीन मैचों की टीटी सिरीज खेनी जाएगी विज़ित याई ने एक बयान जारी कर इस बाप की चान का निगी चोटिल होने से दक्षन अप्रिका के खलाफ होने वाली तीन मैचों की टेस्स से बाहर होने के बाद जसप्रीद बुम्राँ ने वादा किया है कि वो मैदान पर दंदार वाप्पी करेंगे भारत की बैड्मिन्तन खिलाड़ी तीवी सिंदु को पोरिया उपन सूपर 500 टूनामेंट के महिला एकलवर्थ के पहले ही दौर में हार का सामना करना पड़ा वॉल नमबर 11 अमेरिका की विविन ने कड़े मुकादर में सिंदू को टौनामेंट के पहले दौर में मादे कर टौनामेंट से पाहर के मुंबई में 10 वोग ड्यूटी अवर्ट्स में बॉलिवुद के तमान सलिप्स पहुचे जहां रेज कॉर्पिट पर स्टास ने अपने जल्बे बिखेरे सारा अली खान और सधान कतवेधी ने यहां फ्रेश पेस का अवर्ड चीता पर टाइगर श्राफ के फिल्म वर्ट एर्वांस बुकिंग 27 सतम बर्यानी कल से शुरू हो जाएगी एर्वांस बुकिंग फिल्म की रिलीज से एक हपते पहले स्टार्ट हो रही है